सुप्रभात बच्चों, स्वागत है आपका आज की हिंदी क्लास में। जैसा कि आप जानते हैं कि हम ओ की मात्रा के शब्द कर रहे हैं। ये देखिए, ये है ओ की मात्रा। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, ओ की मात्रा जो है वो अक्षर के वर्ण के दाईं ओर लगती है। ठीक है बेटा, ध्यान से देखिए इसकी बनावट। और अब हम करेंगे ओ की मात्रा के शब्द, यानी कि वर्णों के साथ ओ की मात्रा का प्रयोग करेंगे और फिर ओ की मात्रा का प्रयोग करते हुए उन वर्णों से शब्द लिखेंगे। मैं अभी आपके साथ वो शब्द डिस्कस करूंगी, फिर आपने खुद सोचकर ये शब्द अपनी नोटबुक में राइट करने हैं। ठीक है बेटा, तो शुरू करते हैं। क से झ तक सभी वर्णों के साथ हम ओ की मात्रा का प्रयोग करके शब्द बना चुके हैं और आज हम शुरू करेंगे वर्ण ट से। यस बेटा, ट के साथ ओ की मात्रा का प्रयोग करने पर बनता है टो। ट, टो। अब टो से जो शब्द हैं वो है टो टो टो, टोक, रोक टोक, यानी कि बंदिश लगाना, अंकुश लगाना। टो टो टो, टोली, टोली यानी कि मंडली, ग्रुप। ओके, नेक्स्ट है टो टो टो, टोपी, टोपी यानी कि कैप। टोप, टोपी दोनों ही हम लिख सकते हैं। अगला शब्द है टो टो टो, टोकरी, टोकरी यानी कि बास्केट। अब चलते हैं अगले वर्ण पर। ट के बाद आने वाला अगला वर्ण है ठ। बच्चों, ठ के साथ जब हम ओ की मात्रा का प्रयोग करते हैं तो बनता है ठो, ठ, ठो। और अब ठो से शुरू होने वाले शब्द हैं ठो ठो ठो, ठोक। ठोकना जैसे दीवार में हम कील ठोकते हैं। ठो ठो ठो, ठोकर, ठोकर लग जाना, ठोकर लग जाने से हम गिर जाते हैं। ठो ठो ठो, ठोकना। एक और शब्द है जिसमें ठो आ रहा है, वो है कठोर। कठोर जो है वो कोमल का विपरीत शब्द है। कठोर यानी कि हार्ड।
बच्चों, ठ के बाद जो अगला वर्ण आता है वो है ड, और ड के साथ ओ की मात्रा का प्रयोग करने पर बनता है डो। डो से शुरू होने वाले शब्द हैं डो डो डो, डोर। डोर यानी कि रस्सी। डोर जो किसी चीज़ को बांधने के लिए इस्तेमाल की जाती है। डो डो डो, डोरी। डोर की तरह ही डोरी होती है। डो डो डो, डोली। डोली जो है वो क्या होती है बच्चों? डोली में दुल्हन बैठकर दुल्हन की विदाई की जाती है। डोली में बैठकर दुल्हन आती है और डोली जो है वो किसी का नाम भी हो सकता है। अब ड के बाद आने वाला अगला वर्ण है ढ, और ढ के साथ ओ की मात्रा का प्रयोग करने पर बनता है ढो। ढो से शुरू होने वाले शब्द हैं ढो ढो ढो, ढोल। जैसा कि मैंने आपको बताया है, जब ढ किसी भी वर्ड की स्टार्टिंग में आता है, किसी भी शब्द की शुरुआत में आता है, तो इसे ढ बोलते हैं। ठीक है, अढ़ नहीं, ढ। ढो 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 ढो, ढोल। ढोल जो बजाया जाता है। ढो ढो ढो, ढोलक। ढोल की तरह ही ढोलक होता है। और जो छोटा होता है उसे क्या बोलते हैं? ढोलकी। और ढो से एक डिश का नेम भी है, वो है ढोकला। आपने खाया है ढोकला? अच्छा लगता है? ओके। और अब हम लिखेंगे ढ के बाद आने वाला अगला वर्ण जिसके साथ ओ की मात्रा का प्रयोग किया जाता है, वो है त। त त त तरबूज। और त के साथ ओ की मात्रा का प्रयोग करने पर बनता है तो। अब तो से शुरू होने वाले शब्द है तो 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 तोल। तोलना यानी कि वेट करना, ठीक है। जैसे बाज़ार से हम जब कोई चीज़ लेकर आते हैं तो जो दुकानदार है वो हमें चीज़ को, सामान को तोल कर देता है, ठीक है। अगला शब्द है तो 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 तोड़। तोड़ना यानी कि प्लक कर लेना। हमें फूल नहीं तोड़ने चाहिए। तो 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 तोता। तोता तो आप सभी को पता है, ये एक पक्षी का नाम है जो हरे रंग का होता है।
अब त के बाद आने वाला अगला वर्ण है थ, और थ के साथ ओ की मात्रा का प्रयोग करने पर बनता है थो। थो से शुरू होने वाला शब्द है थो थो थो, थोक। थ, ओ, क, थोक। थोक के बाद अगला शब्द है थो थो थो, थोड़ा। थोड़ा सा यानी कि ज़रा सा। अगला शब्द है थो थो थो, थोड़ी। मैं अभी थोड़ी देर बाद आपसे मिलता हूँ। थो थो थो, थोड़े। मेरे पास थोड़े से पैसे बचे हैं। ठीक है बेटा? और अब थ के बाद अगला जो वर्ण आता है वो है द। और बच्चों, द के साथ ओ की मात्रा लगाने पर बनता है दो। अब दो से शुरू होने वाले शब्द हैं दो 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 ना। दो दो दो, दोष। दोष यानी कि गलती। बेटा यहाँ पर श जो है वो कौन सा है? जिसके पेट में चाकू मारा जाता है, जिसका पेट कटा हुआ होता है। श, ठीक है? दोष। अगला शब्द है दो दो दो, दोहा। कुछ हिंदी में हमारे दोहे होते हैं जिन्हें हमें, जिन्हें हम पढ़ते हैं। जैसे कबीर के दोहे हमने सुने हैं ना? और दो दो दो, दोपहर। दोपहर यानी कि आफ्टरनून, यानी कि बारह बजे से बाद का समय, दोपहर, ठीक है? दोपहर में जब हम स्कूल से घर जाते हैं तो थक कर सो जाते हैं। अब दो द के बाद अगला वर्ण आता है ध, और ध के साथ ओ की मात्रा का प्रयोग करने पर बनता है धो। अब धो से शुरू होने वाले शब्द है धो धो धो, धोक। हम देवी देवताओं की धोक खाते हैं। धो धो धो, धोना। हम हाथ धोते हैं। धो धो धो, धोबी। धोबी जो है वो कपड़े धोता है। और धो धो धो, धोबिन। जो धोबी होता है वो मैन होता है, और जो कपड़े धोने वाली औरत होती है उसे धोबिन बोलते हैं।
धो धो धो, धोकर। हमें हमेशा खाना हाथ धोकर ही खाना चाहिए। और धो धो धो, धोनी। धोनी जो है वो एक फ़ेमस क्रिकेट प्लेयर है, महेंद्र सिंह धोनी। याद आ गया होगा सभी को। अब ध के बाद अगला जो वर्ण आता है वो है न, और न के साथ ओ की मात्रा का प्रयोग करने पर बनता है नो। अब नो से शुरू होने वाले शब्द हैं no no no, note. Note तो आपने देखे ही हैं, दस का नोट, बीस का नोट, सौ का नोट, ठीक है, नोट। और नो नो नो, नोक। नोक यानी कि किसी भी चीज़ का नुकीला हिस्सा, जैसे सुई की नोक जो है वो बहुत ही नुकीली होती है। No no no, Nokia. Nokia बेटा जो है वो एक कंपनी का नाम है जो मोबाइल बनाती है, नोकिया। ओके, और अब आपका होमवर्क क्या है, आओ आपका होमवर्क भी डिस्कस कर लें। आप प्रश्न लिखोगे, प्रत्येक से दो दो शब्द बनाओ, ओ की मात्रा के शब्द, और ओ की मात्रा का यूज़ करते हुए, ओ की मात्रा का प्रयोग करते हुए आपने शब्द बनाने हैं, ठीक है, और लिखने हैं। अब कुछ शब्द मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, लेकिन कुछ और भी शब्द हैं, जैसे तो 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 तो। तो आप इन शब्दों को भी लिख सकते हैं या फिर कुछ नए शब्द सोचकर भी लिख सकते हैं, ठीक है बेटा। लिखते टाइम ध्यान रहे कि आपकी जो लिखाई है वो बहुत ही सुंदर हो और आपका जो काम है वो साफ सुथरा हो। ओके बेटा, thank you and good bye.